26 सितंबर, ये वो तारीख है जब bollywood को मिला उसका चमकता सितारा सदाबहार dev anand. devanand ने hindi filmindustry पे राज किया। उनके दौर के गाने आज भी बड़े चाव से सुने जाते हैं। लेकिन आपको एक खास बात बताते हैं कि dev anand का जन्म जो था वो पाकिस्तान में हुआ था। पाकिस्तान के lahore में वो पले बढ़े और वहां से ही उन्होंने अपना कॉलेज भी किया। devanand ने अपनी किताब में लिखा है कि एक बार जब वो दोबारा से lahore गए, जब वो एक स्टार बन चुके थे, तो वहां पर एक पिलर को देखकर बहुत ज्यादा रोने लगे, भावुक हो गए। आखिर इस भावुकता की वजह क्या थी? तो दर्शकों, आपको बता दें कि जिस पिलर की हम बात कर रहे हैं वो पिलर था उनके कॉलेज के अंदर और जहां पर वो अपने दोस्तों के साथ गप्पे लड़ाया करते थे। बहुत कुछ बदल गया था। जब उन्होंने सड़क पर एक रखी तोप देखी तो उन्हें यह भी समझ में आ गया कि उनका कॉलेज आने वाला है। ये छोटी-छोटी वो यादें होती हैं जो जीवन पर साथ रहती हैं। bollywood की अगर बात करते हैं तो devanand ने अपने करियर में एक से एक बढ़कर फिल्में दी। devanand की फिल्मों की अगर बात करें तो devanand की उन फिल्मों को याद करते करते, उन गानों को सुनते सुनते शायद एक लंबा वक्त गुजारा जा सकता है। यहाँ पर गाइड फिल्म की बात जरूर करना चाहूंगा, क्योंकि गाइड फिल्म में उनके साथ थी एक्ट्रेस waheeda rehman। और आज वो मुबारक दिन भी है जब केंद्रीय मंत्री ने ऐलान किया कि waheeda rehman को dadasaheb phalke पुरस्कार से नवाजा जाएगा। जी हाँ, waheeda rehman को मिलेगा dadasaheb phalke lifetime achievement award. और एक बात और मैं आपको बताना चाहूंगा, वो ये कि waheeda rehman ने जहां एक और सभी का शुक्रिया अदा किया है, तो वहीं devanand आज हमारे बीच मौजूद नहीं है। तो devanand जहां भी हैं वो इस बेहतरीन लम्हे को देखकर खुश जरूर हो रहे होंगे, क्योंकि इस फिल्म के साथ उनकी भी बहुत यादें जुड़ी हुई हैं और इस फिल्म के साथ जो उन्होंने कालजयी रचना की है, इस फिल्म के साथ जो उन्होंने बेहतर संगीत दिया है, इस फिल्म के जरिए जो उन्होंने अपनी बॉन्ड दिखाई है, वो काबिले तारीफ है। bollywood की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Dilli24।